इंग्लैंड ने आखिरकार रोका ऑस्ट्रेलिया का विजयी रथ। वर्ल्ड कप 2023 के बाद कंगारूओं को मिली पहली हार। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेली जा रही पांच मैचों की वनडे सीरीज में आखिरकार मेजबान इंग्लिश टीम का खाता खुल गया है। तीसरे वनडे में इंग्लैंड ने ऑस्ट्रेलिया को मात दी। इसके साथ ही इंग्लैंड टीम लगातार सात हार के बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पहली जीत दर्ज करने में सफल हुई। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर उसे ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए यह बताएं कि आप वीडियो कहां से देख रहे हैं। साथ ही साथ फेसबुक पेज पर देख रहे वीडियो को, को भी लाइक शेयर करते हुए कमेंट करते हुए बताएं कि आप वीडियो को कहां से देख रहे हैं। इससे आपका कुछ नहीं जाता और हमारा हौसला बढ़ता है। आइए चलते हैं अपने टॉपिक पर। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच वनडे मैचों की रोमांचक सीरीज खेली जा रही है। सीरीज के पहले दो मैच जीतकर ऑस्ट्रेलिया के हौसले बुलंद थे, लेकिन तीसरे वनडे मैच में मेजबान इंग्लैंड ने शानदार वापसी करते हुए जीत दर्ज की। बारिश से प्रभावित इस मुकाबले में इंग्लैंड की ओर से कप्तान हैरी ब्रूक ने शानदार शतक जड़ा, जिसकी बदौलत इंग्लैंड की टीम ऑस्ट्रेलिया को को डकवर्थ लुईस पद्धति डीएलएस से 46 रन से हराकर सीरीज में खुद को जिंदा रखा है। इंग्लैंड के हाथों मिली इस हार के साथ ही ऑस्ट्रेलिया की लगातार 14 मैचों की जीत का सिलसिला भी टूट गया है। कंगारू टीम को आखिरी वनडे हार पिछले साल वर्ल्ड कप 2023 में लखनऊ में साउथ अफ्रीका के खिलाफ मिली थी। इसके बाद से ही ऑस्ट्रेलियन टीम वनडे में जीत के रथ पर सवार थी। इसमें वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल भी शामिल था। सबसे ज्यादा वनडे इंटरनेशनल मैच जीतने के मामले में ऑस्ट्रेलिया पहले के बाद अब दूसरे स्थान पर भी काबिज है। इंग्लैंड के खिलाफ दूसरा वनडे जीतने के बाद कंगारू टीम ने लंका के लगातार 13 वनडे जीत के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ते हुए ये उपलब्धि अपने नाम की थी। वनडे में लगातार सबसे ज्यादा जीत का रिकॉर्ड भी ऑस्ट्रेलिया के नाम ही दर्ज है। इस टीम ने जनवरी 2003 से मई 2003 के बीच लगातार 21 वनडे मैच अपने नाम किए थे।
यही नहीं, इंग्लैंड की ऑस्ट्रेलिया पर लगातार सात हार के बाद ये पहली वनडे जीत है। तीसरे वनडे में पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया ने सात विकेट के नुकसान पर 304 रनों का स्कोर खड़ा किया, जिसमें स्मिथ ने बयासी गेंदों में 60 रन और एलेक्स कैरी ने पैंसठ गेंदों में नाबाद 77 रनों का योगदान दिया। इसके बाद मेजबान इंग्लैंड ने लक्ष्य का पीछा करते हुए 11 रन के स्कोर पर अपने दो विकेट खो दिए। फिल सॉल्ट खाता भी नहीं खोल सके और बेन डकेट सिर्फ आठ रन बनाकर पवेलियन लौट गए। फिर हैरी ब्रूक और Will Jacks की जोड़ी ने शानदार साझेदारी करते हुए तीसरे विकेट के लिए एक सौ छप्पन रन जोड़ डाले। इस बीच ब्रूक ने अपने वनडे करियर का पहला शतक लगाया। उन्होंने चौरानवे गेंदों में नाबाद 110 रन की पारी खेली। वहीं Will Jacks ने बयासी गेंदों में चौरासी रनों की अहम पारी खेली। इंग्लैंड की पारी का जब अड़तीसवां ओवर फेंका जा रहा था तो बारिश आ गई, जिसके कारण मुकाबले को रोकना पड़ा। लगातार तेज बारिश के चलते अंपायरों ने अंत में मैच को खत्म करने का फैसला किया। जब मैच रोका गया तब इंग्लैंड डकवर्थ लुईस नियम के हिसाब से 46 रन से आगे थी। यही वजह रही कि इंग्लैंड ये मुकाबला जीतने में सफल रही।